Hey guys welcome back to the channel supersonic. कैसे हैं आप सभी? I hope so आप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। Hyundai EXTER को तो आप सभी काफ़ी अच्छे तरीके से जानते होंगे। इंडियन मार्केट के अंदर एसयूवीज़ को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है और लोग इन गाड़ियों को लेना भी बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं एक हैचबैक या फिर एक सेडान के मुकाबले। और वहीं अगर आप देखते हो इंडियन मार्केट के अंदर आपको अलग अलग एसयूवीज़ देखने को मिलती हैं, फुल साइज एसयूवीज़ हैं, कॉम्पैक्ट एसयूवीज़ हैं, मिनी एसयूवीज़ हैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे मिनी एसयूवीज़ में तो लाइक आप लोगों को टाटा की तरफ से आने वाली पंच देखने को मिलती है, काइगर हो गई, मैग्नाइट हो गई। अब भाई Hyundai कैसे पीछे रह सकता है? ऑलमोस्ट सभी सेगमेंट के अंदर आप लोगों को इनकी गाड़ियाँ देखने को मिलती है। तो उन्होंने सोचा क्यों ना एक मिनी सेगमेंट के अंदर एसयूवी को लॉन्च किया जाए, तो उन्होंने अपनी एक्स्टर को इंडियन मार्केट के अंदर इंट्रोड्यूस करवा दिया। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी के प्राइसिंग के बारे में तो लगभग छह लाख तेरह हज़ार रुपये से शुरू होकर के दस साढ़े दस लाख रुपये तक इस गाड़ी की कीमत जो है वो चली जाती है। अब इंडियन मार्केट के अंदर अगर आप इन गाड़ियों को देखते हो तो भाई लाइक अगर मैं टाटा पंच के बारे में बात करूँ तो ये लगभग 5 Star Rated Car है, बट अभी तक Hyundai EXTER का कोई भी भाई क्रैश टेस्ट नहीं किया गया। बट Hyundai का ये मानना है कि इसकी जो बॉडी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी और बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाई गई है और उसी के साथ ये गाड़ी लगभग 4 से 5 स्टार जो है वो आराम से अचीव कर लेगी। वैसे तो अगर मैं देखूं तो भाई इसके अपर सेगमेंट की गाड़ियां लाइक क्रेटा को अगर आप देखते हो तो वो भी एक 3 Star Rated गाड़ी ही है। इससे कितनी ज़्यादा एक्सपेंसिव साइड है और कितनी ज़्यादा प्रीमियम है वो भी आप लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते होंगे। इवन वो बहुत ही ज़्यादा सेल्स फिगर के मामले में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो आज की वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे क्रैश देखने वाले हैं जिससे हम लोग अंदाज़ा लगाने वाले हैं कि क्या एक्स्टर एक अच्छी गाड़ी है या फिर नहीं, अगर सेफ्टी के मामले में देखते हैं। नंबर 1 क्रैश के बारे में बात करते हैं। ये बेसिकली एक वेबसाइट पर रशलिन क्रैशलिन पर डाला हुआ था। 13 जनवरी को ये एक्सीडेंट होता है। व्हाइट कलर की एक्स्टर है जो कि हाई स्पीड में जाकर के एक डिवाइडर से पूरी तरीके से हिट हो जाती है। यहाँ पर अगर आप गाड़ी को देखोगे तो इसके एयरबैग जो है वो टाइमली ओपन हो गए हैं, बट गाड़ी के अंदर आपको अच्छा खासा डैमेज देखने को मिल रहा होगा। इस गाड़ी का जो है बम्पर, हुड, ग्रिल, बोनट सारी की सारी चीज़ें जो है वो ऑलमोस्ट पूरी तरीके से डैमेज जो है इस क्रैश के अंदर हो गई हैं। Next number 2, Exter versus tree accident. MP का ये एक्सीडेंट है। रात के टाइम में ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट होता है हाई स्पीड में, एक कर्व पर ये एक्सीडेंट पूरा का पूरा हो जाता है। अब देखो भाई यहाँ पर अगर आप चीज़ें देखोगे तो हर बार गलती जो है वो बंदे की नहीं रहती। मैं मानता हूं कि भाई इस एक्सीडेंट के अंदर जो गाड़ी की स्पीड थी वो ज़्यादा थी, बट एक कर्व पे बीच रोड पे भाई पूरा का पूरा पेड़ है तो काफ़ी हद तक भाई ऐसे चांसेस जो है वो इंक्रीज हो जाते हैं। स्पेशली नाइट के टाइम में भाई लो विजिबिलिटी की वजह से ऐसे क्रैश जो है वो होने की संभावना बढ़ जाती है। अगर आप इस कार को देखोगे तो पूरी तरीके से बिल्कुल ही ब्रांड न्यू गाड़ी है। इस गाड़ी के अंदर दो लोग जो है अपने बैठ करके जा रहे होते हैं, जिसमें से एक बंदे ने सीट बेल्ट लगाई होती है और एक बंदे ने सीट बेल्ट नहीं लगाई होती है। और यहाँ पर जो है पूरा का पूरा क्रैश जो है वो जाकर के एक पेड़ के साथ होता है। यहाँ पर अगर आप कार को देखोगे तो कार जो है बीच में से बिल्कुल पूरी तरीके से डैमेज हो चुकी है और आपको थोड़े बहुत ब्लड के स्टेन्स भी देखने को मिल रहे होंगे। तो ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट जो है इसी कारण से होता है, because यहाँ पर एक कर्व रहता है और उसमें नाइट के टाइम में भाई गाड़ी जो है वो थोड़ी स्पीड में रहती है और जाकर के सीधा पेड़ से हिट हो जाती है। यहाँ पर जो पैसेंजर रहते हैं उनमें थोड़े बहुत इंजर्ड होते हैं, बट बाकी लोग जो है उनकी जान बच जाती है। और मुझको ऐसा लगता है कि यहाँ पर जितनी ज़्यादा गाड़ी के ड्राइवर की गलती है उतनी ही ज़्यादा कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की भी गलती है। बीच रोड पे पेड़ रहेगा तो भाई कर्व पे कहीं ना कहीं ऐसे एक्सीडेंट तो आए दिन यहाँ पर होते ही होंगे। Next number 3, truck versus Exter. Odisha में ये एक्सीडेंट होता है। दो लोग जो कि अपनी कार में बैठ करके कहीं जा रहे थे और चंदखुला बाजार के पास में एन एच सिक्सटीन के पास में ये पूरा का पूरा जो एक्सीडेंट है वो हो जाता है। ड्राइवर जो रहता है वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा एक्सीडेंट जो है वो हो जाता है। यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर जो बताया जा रहा है आसपास के लोग कि मे बी शायद जो ड्राइवर रहता है वो फ़ोन वोन चला रहा होता है, जिससे वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और जाकर के ट्रक के बैक साइड में हिट कर देता है। यहाँ पर अगर आप एक्स्टर को देखोगे तो भाई अच्छे खासे डैमेजेस जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे होंगे इस गाड़ी के अंदर। लेफ्ट साइड से अगर आप देखोगे तो bumper, hood, fender, door almost सारी चीजें जो है वो डैमेज हो गई हैं। एयरबैग जो रहता है वो टाइमली ओपन हो जाता है, जिसके जिसकी वजह से जो अंदर लोग बैठे रहते हैं उनको इंजरीज नहीं आती। तो इस मामले में अगर यहाँ पर मैं देखूँ, इस क्रैश के मामले में अगर मैं बात करूँ तो कहीं ना कहीं इसकी बिल्ड क्वालिटी जो है वो काफ़ी हद तक अच्छी रहने वाली है। बाकी अगर मैं हाई स्पीड क्रैशेस के बारे में बात करूँ तो ऐसा अभी तक ऐसा कोई क्रैश नहीं आया है जिसके अंदर भाई बहुत ही बुरी तरीके से हाल हो गया हो एक्स्टर का। नेक्स्ट नंबर फोर, ये एक ब्रांड न्यू एक्स्टर रहती है जो कि डिलीवरी के बाद इसका पूरा का पूरा क्रैश हो जाता है। कार जो रहती है वो बेसिकली अनकंट्रोल होकर के जा करके एक घर की दीवार में हिट हो जाती है और ओनर जो रहता है भाई वो बिल्कुल ही न्यू न्यू रहता है। तो मे भी ऐसा हो सकता है कि काफ़ी बार आप लोगों ने ये चीज़ देखी होगी कि जब भी आप नई गाड़ी लेकर के निकलते हो काफ़ी लोग होपलेस से हो जाते हैं भाई, वो चला नहीं पाते। तो मे भी ऐसा भी हो सकता है कि एक्सीलेटर पुश हो जाने की वजह से पूरा का पूरा एक्सीडेंट जो है वो हुआ हो। एक्स्टर को अगर आप फ्रंट से देखोगे तो इसमें अच्छा खासा इंपैक्ट आया है, जिसकी वजह से इसका पूरा का पूरा बूट, बम्पर, हेडलाइट्स, ग्रिल जो है सारी की सारी चीज़ें जो है वो डैमेज हो गई हैं। और यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो भाई इसके अंदर ना एयर बैग्स नहीं खुलते हैं, तो मे बी जो स्पीड है वो नॉर्मली रही हो, बहुत ज़्यादा नहीं रही हो, मतलब लगभग तीस चालीस के आसपास में ये पूरा का पूरा क्रैश हुआ हो। तो इस हिसाब के अगर मैं इस स्पीड पे देखता हूँ तो मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक इस गाड़ी की जो है वो कहीं ना कहीं आप लोगों को सेफ्टी जो है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है। नेक्स्ट नंबर फाइव, कर्नाटका का ये एक्सीडेंट है जहां पर एक एक्स्टर को जो एक ट्रक है काफ़ी बुरी तरीके से बैक से हिट कर देता है। ये डैमेज जो है वो अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर जो ड्राइवर रहता है वो नॉर्मली स्पीड में जा रहा होता है, बट एक ट्रक जो है वो इसको रियर एंड से बहुत बुरी तरीके से हिट कर देता है। खैर इस गाड़ी के अंदर बैठे जितने भी लोग रहते हैं वो बिल्कुल ही सेफ रहते हैं। और यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो कार का जो पूरा का पूरा बैक साइड है ना, पूरी तरीके से मतलब जो सी पिलर है वो पूरी तरीके से मतलब इंपैक्ट की वजह से पूरा अंदर की तरफ घुस गया है। खैर यहाँ पर भी अगर मैं देखता हूँ तो भाई काफ़ी हद तक इस गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है कि इसके अंदर बैठे जितने भी पैसेंजर थे वो बिल्कुल ही सेफ थे, उनको ज़्यादा इंजरीज या चोट जो है वो डेफिनेटली नहीं आई। Next number six, Nikhil Rana के यूट्यूब पे ये पूरे का पूरा एक्सीडेंट जो है वो शेयर हुआ है, उन्होंने प्रॉपर पूरी तरीके से बताया है। भाई अगर आपको प्रॉपर वीडियो देखनी हो तो लिंक भी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर के चेकआउट कर सकते हो। चौबीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस में ये पूरा का पूरा क्रैश होता है जहां पर एक ट्रक जो है एक्स्टर को हिट कर देता है रियर से। और भाई यहाँ पर तो देख करके चीजें ही समझ में नहीं आ रही कि एक्स्टर कैसे पूरे के पूरे ट्रक के ऊपर चढ़ी हुई है, और इधर से अगर आप देखोगे तो डिवाइडर के ऊपर भी काफी बुरी तरीके से चढ़ी हुई है। खैर इस एक्सीडेंट के अंदर भाई जो है वो ज्यादा बड़ा आप लोगों को यहाँ पर हादसा नहीं देखने को मिलेगा, थोड़े बहुत माइनर डेंट जो है वो इस पूरी की पूरी गाड़ी पे आप लोगों को देखने को मिल रहे होंगे। हल्का फुल्का डैमेज जो है यहाँ पर आ गया। गाड़ी के अंदर जितने भी लोग बैठे रहते हैं वो बिल्कुल ही सेफ रहते हैं, उनको कुछ भी नहीं होता। बट यहाँ पर गलती किसकी होगी, सबसे पहली चीज़ अगर आप यहाँ पर इमेजेस में देखोगे तो ट्रक जो है वो भाई हाई स्पीड लेन के अंदर है और जो यहाँ पर ओवरटेक करने के लिए जो है एक्स्टर में भी ऐसा हो सकता है कि इस गाड़ी को ओवरटेक कर रही हो, और काफी हादसे आप लोगों ने देखे होंगे कि ट्रक जो है वो ओवरटेक करते समय हिट भी जो है काफी बार कर देता है, तो उसमें भी शायद इसी वजह से ये एक्सीडेंट हुआ हो। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो भाई बिल्ड क्वालिटी के मामले में मुझे लगता है कि ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी आप लोग भी अपनी राय जो है मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताना।
Next number seven Hyundai Exter का एक्सीडेंट होता है उड़ीसा में 8 सितंबर 2023 में। लगभग शाम के साढ़े चार बजे के आसपास में एक्सीडेंट होता है एन एस सिक्सटीन पे भुवनेश्वर, उड़ीसा में। यहाँ पर होता क्या है, एक एक्स्टर जो कि नॉर्मली अपने रास्ते में जारी होती है, अब उसके सामने सडनली कोई चीज़ आती है, क्या आता है, वो एकदम से ब्रेक पुश करता है और उसके जस्ट पीछे एक स्विफ्ट आ रही होती है जो कि आकर के सीधा एक्स्टर को हिट कर देती है। ये एक्सीडेंट भी जो है वो बहुत ज़्यादा हाई स्पीड में नहीं रहता, नॉर्मली स्पीड में रहता है। बट यहाँ पर अगर आप स्विफ्ट को देखोगे तो उसमें भी अच्छा खासा डैमेज है। तो भाई स्विफ्ट की तो बात ही अलग है क्योंकि उसकी तो बिल्ड क्वालिटी आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है। बट हम बात करते हैं एक्स्टर के बारे में, तो यहाँ पर एक्स्टर को भी अगर आप देखोगे तो इसके अंदर भी कुछ खास डैमेजेस नहीं आए हैं। बट यहाँ पर ऐसा देखने में लग रहा है कि अगर आप स्विफ्ट को पीछे से देखोगे ना तो उसको भी किसी गाड़ी ने हिट किया है, मे बी शायद वो ऑन the spot भाग गई हो या फिर वहाँ पे ना रुके हो, तो ये भी जो है चीज़ें सारी की सारी हो सकती हैं। यहाँ पर अगर आप लोग देखोगे तो दोनों ही गाड़ियाँ जो है वो डैमेज हो चुकी हैं। बाकी बिल्ड क्वालिटी के मामले में अगर बात करूँ तो इसके अंदर बैठे हुए पैसेंजर को जो है वो डेफिनेटली सेफ जो है वो रखा है। Next number eight, brand new Exter का ही एक्सीडेंट होता है जो कि ब्लू कलर की होती है। अब जैसा मैंने आप लोगों को बोला ना कि हाईवे पे काफी बार ऐसे एक्सीडेंट जो है वो आप लोगों को देखने को मिलते ही होंगे, because जो ट्रक ड्राइवर है वो काफी बार हाई स्पीड लेन में रहते हैं और कार वालों के पास कोई ऑप्शन नहीं रहता, वो नॉर्मली लेफ्ट साइड से फिर ओवरटेक करने की कोशिश करते हैं और काफी बार जो है ट्रक के शिकार भी जो है वो हो जाते हैं, जैसा कि इस पूरे के पूरे केस में हुआ। जैसे ही जो ब्लू वाली गाड़ी है भाई यानी एक्स्टर जो है वो ओवरटेक करती है ट्रक को, ट्रक से बिल्कुल ही भाई मतलब क्लोजली जो है वो टकरा जाती है और जो ट्रक रहता है वो उसको पूरी तरीके से हिट कर देता है। राइट साइड से यहाँ पर अगर आप देखोगे तो राइट साइड के पूरे के पूरे डोर, फेंडर और बाकी चीजें जो है वो डैमेज हो गई हैं। खैर इस गाड़ी के अंदर बैठे जितने भी लोग रहते हैं वो बिल्कुल सेफ रहते हैं, किसी को भी कोई भी इंजरीज जो है वो डेफिनेटली नहीं आती हैं। तो ये सारी चीजें जो है मुझे लगता है कि काफी ज्यादा बढ़िया है भाई। एक्स्टर जो है मे बी शायद ऐसा हो सकता है कि फोर स्टार रेटिंग जो है मेरी तरफ से तो अचीव कर सकती है। नेक्स्ट नंबर नाइन, ये एक्सीडेंट होता है एक अर्टिगा और एक एक्स्टर के बीच में। यहाँ पर जो अर्टिगा है भाई वो एयरपोर्ट से अपने पैसेंजर को लेकर के कहीं जा रही होती है और एक कर्व पे जो एक्स्टर रहती है वो थोड़ी हाई स्पीड में आकर के बैक से जो है अर्टिगा को हिट कर देती है। यहाँ पर अगर आप डैमेज देखोगे तो नॉर्मली है, दोनों ही गाड़ी के अंदर बैठे लोग रहते हैं वो बिल्कुल सेफ रहते हैं। तो अर्टिगा में बैठी एक महिला रहती है भाई, उसको थोड़ी बहुत इंजरीज आ जाती हैं। बाकी आप लोगों का क्या मानना है आप मुझे जरूर बताना। यहाँ पर अगर आप देखोगे एक्स्टर को तो इसका बम्पर, बोनट, फेंडर थोड़ा बहुत डैमेज जो है वो डेफिनेटली हो गया है। बहुत ज़्यादा हाई स्पीड में ये क्रैश नहीं था because Exter वाला जो बंदा रहता है वो थोड़ा सा तेज चला रहा होता है, बट जो अर्टिगा वाला बंदा रहता है वो नॉर्मली जा रहा होता है। बाद में यहाँ पर पुलिस वुलिस आती है, सारी की सारी चीज़ें जो है वो सॉल्व आउट कर करके सबको भेज देती है। नेक्स्ट और लास्ट नंबर टेन, गुजरात का ये एक्सीडेंट है और ये सबसे पहला एक्सीडेंट था जो कि Hyundai की एक्स्टर का हुआ था। जो बंदा एक्स्टर को चला रहा होता है वो उस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव ले रहा होता है और एकदम से हाई स्पीड में जो गाड़ी है वो अनकंट्रोल होकर के एक डिवाइडर को हिट करके ऊपर की तरफ चढ़ जाती है। खैर ये एक्सीडेंट भी बहुत ज़्यादा हाई स्पीड में नहीं होता, बट यहाँ पर अगर आप देखोगे तो भाई एक्स्टर जो है बिल्कुल ही टाटा के शोरूम के सामने जाकर के खड़ी हुई है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक ट्रक भी या फिर एक बस जो है वो आप लोग यहाँ पर देखने को मिल रही होगी। मे बी शायद इसने भी इस गाड़ी को हिट किया होगा। तो यहाँ पर जो है हल्का फुल्का डैमेज जो है फ्रंट में है और नीचे नीचे जो है वो थोड़ा बहुत डैमेज जो है डेफिनेटली देखने को मिल रहा होगा। बट गाड़ी के अंदर बैठे जितने भी लोग रहते हैं वो बिल्कुल ही सेफ रहते हैं। इस पूरे के पूरे ओवरऑल अगर एक्सीडेंट में देखूँ भाई मैं दस के दस एक्सीडेंट मैंने आप लोगों को बताया तो मोस्टली ऑफ द टाइम भाई एक्स्टर ने जो है वो काफी लोगों को सेफ रखा है। दो से तीन ही ऐसे एक्सीडेंट थे जो कि काफी ज्यादा मेजर थे, लाइक जो पेड़ से जाकर के गाड़ी एक्स्टर जो टकराई थी, तो मुझको ऐसा लगता है कि बिल्ड क्वालिटी काफी हद तक सही है, लगभग चार स्टार रेटिंग तो ये गाड़ी अचीव ही कर लेगी। बाकी आप लोग भी अपनी मुझे ओपिनियन जरूर बताना। बाकी ऐसी वीडियोस अगर आपको चाहिए तो कमेंट कर दो फटाफट से, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों के लिए फटाफट से वीडियो जो है वो लेकर के आता रहूँ।